आनिये किश्मीर सेंग, गुर्द्वारा माहितान हेडगरंथी, आपके स्वारत, नालज बहुत अच्छा है, मेरा एक आपके धर्म के बारे में परमंती है, कि आपका धर्म, हमारा धर्म, शब्द का पजारी है, आप कुरान को, हम गुरु गुर्ण साथ को शब्द को मानते ह और आपके ही धर्म में, कुछ एक मूर्ती पूजा का भी जो विदान है, नहीं है, परम्तु कुछ एक आदमी ये मूर्ती नहीं बढ़ाई, कि उसकी कबर्दे रूप में, जो है मजार के रूप में उसको मानता दे दी, आप मूर्ती खड़ी पूज लो, और पड़ी जो है तर्म के उल्ट नहीं, इसको बार याप रूश नहीं पाईए, भाई साब ने अच्छा सवाल पूचा है, हमें सवाल को धोरांगा, अगर सवाल को समझने में कुछ गल्सी होईगी तब सिदा कर देना, भाई साब ने पूचा कि बुद पर सी गलत है, उनके मजभ में भी गलत है, हमारे मजभ में भी गलत है, आप बुद को उल्टा पूज़ा, सिदा पूज़ो, तो मजभ को पूज़ना सही है कहने, वो आपका सवाल था, मजभार पे जाना, सही है क्या गलत है, भाई साब ने बहुत अच्छा सवाल पूचा, इसलिए मैं कहता हूँ, कि इस अगर पक्की है, तो उसको जमीन से नश्च करना चाहिए, सभी बुखारी की अधीस है, कि अगर कोई कबर पक्की है, तो उसे जमीन के लेवल पे लेकर आना चाहिए, मजभ मजार को पूज़ना घलत है, हराम है, मैं जानता हूँ, कि कई मुसल्मान अन जाने में, इल्म की क मन्दूर के भजे से वह मजहर मज़ार पे जाते हैं। और मेरा ये कहना है कि भोछ कँछर जो है कि अचिंधक एक हमारे जिंदेंगी में आजाता है। और हमारे बाप दादा पहले कई न कईए हिंदू तो हो ये तो बाप दादा जा दे-chesh तो अभी जा रहे हैं इनों मजार में आस्ते आस्ते तब्दिल या रही तो मेरी दर्खास थे कि अगर आप इस्लाम इन भाईों से जो मजार जाते हैं मुसलमन भाईों मजार पे जाना बिल्कुल गलत है मحمد صلة hebird में ने कहा कि आप कबर पे जाओ अगर आप कबर पे जाएगे तो आपको यह एहसास हो गा कि आप कभी ना कभी मरने वाले है तो आला पर और यकिन करेंगे आखर पर यकिन हूं तो कबर पर जाके उनके लिए दुआ करना सही है जो आदमी मर चुका है, उनके लिए दूआ करो, उनको दूआ नहीं कर सकते You can pray for them, not to them मतलब उनके लिए दूआ कर सकते, उनको दूआ नहीं कर सकते आप समझ रहे? वो बिचारा शक्स मर गया है, अच्छा शक्स था, उसके लिए दूआ कर सकते अच्छा नहीं जूनत फिर्दोस दे, उन्हें नियामत दे, उन्हें माफ कर, वो अतक्तिक है लेकिन जाके ये बोले, कि मेरे एक्जामिनेशन में में नमबर कम है, तो बाबा, नमबर अच्छे कर लो, ये बिलकुल हराम है शिफा, पुरान मजीद में कमस कमपचीस आयते हैं जिसमें लिकाए शिफा, शिफा, मतलब शिफारिश, वसीला हराम है, दो आयत में लिखा हुआ है, सिर्फ उनको इजादत हैं जो अल्ला आखरत में उनको इजादत देंगे, वो हम्मस से भी नहीं मांग सकते हैं, बाकी लो चोड़ो, मुम्मस स्लe लाह स्लम को भी मानना हमारे लिए हराम हैं, जो शक्स मर चुका है, हम उन्हें इज़त करते हैं व्ममत स्लeख स्लम से महबच करते हैं, उन से प्यार करते, लेकिन उनकी पुजा नहीं करते हैं, उनकी इबादत ने, आगे बादत सिर्फ अल्ला की है झाल झाल